नमस्कार दोस्तों, sikho with swaraj चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे stock market में इन्वेस्टमेंट से पहले क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए। stock market में आप इन्वेस्टमेंट की जर्नी अपनी स्टार्ट करना चाहते हैं या ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इससे पहले आपको कुछ सावधानियाँ रखनी है जो कि हमने पाँच पॉइंट्स में कवर किया है। तो पाँच पॉइंट्स कौन-कौन से हैं वो आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन हिट कर ले ताकि जब भी हम ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आते हैं तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं stock market में इन्वेस्टमेंट करने से पहले क्या-क्या सावधानी हमें रखनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहली सावधानी है, stock market में जब भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो लोन लेकर पैसा कभी न लगाएँ। ये पहली में जो stock market से पैसा कमाने का जो तरीका है उनमें से सबसे पहला तरीका ये है, लोन का पैसा कभी भी stock market में नहीं लगाना चाहिए। क्या होता है कि जब आप लोन कहीं से लेते हैं तो आपके दिमाग में एक प्रेशर रहता है कि मुझे इस लोन के अगेंस्ट हर महीने ब्याज चुकाना है, और उस ब्याज के लिए लो, लोग stock market में उल्टे सीधे शेयर में इन्वेस्ट कर देते हैं और जैसे अगर थोड़ा नुकसान होता है तो वो घबराहट में आ जाते हैं, क्योंकि stock market में शेयर प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। अगर थोड़ा सा भी नीचे आ जाता है तो घबराहट में आकर उल्टा सीधा निर्णय ले लेते हैं और उस निर्णय के पश्चात लॉस हो जाता है। तो इस सब चीज से बचने के लिए जरूरी है कि आप लोन की बजाय अपने जो रिजर्व पैसा है आपके पास उसको लगाइए। लोन लेके कभी भी मत लगाइए। लोन लगाने, लोन लेके लगाने के बाद आप हमेशा टेंशन में रहेंगे, तनाव में रहेंगे कि अगर ये नीचे हो जाता है तो मैं क्या करूँगा। तो इसलिए हमेशा stock market में जब भी आप पैसा लगाएँ तो अपना पैसा लगाएँ, अपनी सेविंग का पैसा लगाएँ, लोन लेके बिल्कुल ना लगाएँ। दूसरा पॉइंट है, stock market में वो पैसा लगाएँ जिसकी आपको तीन से पांच साल में जरूरत ना हो। अपने रिजर्व का पैसा लगाएँ। अगर आप अपने करंट जरूरत को पूरा करने के लिए आपने कुछ सेविंग रखी है, जैसे बच्चों की पढ़ाई के लिए आपने पैसा रखा है, घर बनाने के लिए पैसा रखा है, या किसी की शादी के लिए आपने पैसा रखा है, या कुछ अर्जेंट नेचर के काम होते हैं जिसके लिए आपने पैसे बचा के रखा है और जिसकी जरूरत आपको साल छह महीने नहीं है, तो उसे stock market में निवेश करने की कोशिश करते हैं कि छह महीने में मैं कुछ पैसा कमा लूँगा। लेकिन ऐसे पैसे को stock market में बिल्कुल नहीं लगाना है, क्योंकि देखिए stock market में किसी भी कंपनी के शेयर प्राइस की जो जर्नी है ना वो तीन से पांच साल में पूरी होती है।
हम stock market में शेयर की जो जर्नी की बात करें तो देखिए ये इनका साइकिल होता है। ऑप्टिमिज्म से शुरू होता है, फिर एक्साइटमेंट, फिर थ्रिल, फिर उसके बाद यूफोरिया, उसके बाद एनेक्सिटी, फिर डिनायल, फियर, फिर डिस्प्रेशन, पैनिक, कैपिटुलेशन है, डिपेंडेंसी है, उसके बाद डिप्रेशन है, होप, रिलीफ और ऑप्टिमिज्म। ये पूरा इनका stock market में किसी कंपनी का साइकिल होता है, जो कि इस साइकिल को कंप्लीट करने में एक कंपनी को तीन से पांच साल लगता है। तो यदि आप अगर अपने हाई प्राइस में भी खरीद लेते हैं तो आप अगर उसमें तीन से पांच साल रुकते हैं तो आपको ये एटलीस्ट इतना पैसा तो मिल ही जाएगा कि आपको ज्यादा प्रॉफिट ना हो, लेकिन प्रॉफिट जरूर होगा, लॉस नहीं होगा। अगर आप किसी भी कंपनी के, जो किसी भी कंपनी इन द सेंस है कि अच्छी कंपनी के शेयर, अब जिनकी बैलेंस शीट ही अच्छी नहीं है तो ऐसे कंपनी में लगाएंगे तो ये तो पांच साल या पंद्रह साल में भी ये रेट आपको दोबारा नहीं मिलेंगे। आप अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अगर आप एकदम बिल्कुल हाई पे भी लिए हैं तो आपको, और वहां से कंपनी 40 से 50% भी डाउन हो जाती है तो संभावना होती है कि आपका पैसा वो तीन से पांच साल के अंदर थोड़ा आपको प्रॉफिट हो, लेकिन होगा जरूर। तो इसलिए है कि आप हमेशा stock market में अपने रिजर्व का पैसा लगाएं जिसकी आवश्यकता आपको तीन से पांच साल नहीं होना है। तीसरा पॉइंट है, अच्छी कंपनी के शेयर प्राइस जब 25 से 30% करेक्ट हो जाए तब आप इन्वेस्ट करें। अच्छी कंपनी का इन द सेंस है कि जैसे निफ्टी फिफ्टी की कंपनियां हैं जो कि अच्छी कंपनियां होती है, तो ऐसी कंपनियों में जैसे 25 से 30% किसी कंपनी के शेयर प्राइस में गिरावट आए तो वैसी कंपनी पर अपनी नजर बना के रखिए, उसमें इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी ढूंढने की कोशिश कीजिए। और वो उसका तरीका क्या है कि एक उदाहरण से हम समझते हैं। जैसे अभी हमने एक एशियन पेंट का चार्ट खोला है, तो सबसे पहले इसका देखिए कि हाई कहाँ है और हाई से ये कंपनी अभी कितनी गिरी है, तो ये आपने नोट किया। तो यहाँ पे देखिए इस कंडीशन में हमें दिख रहा है कि ये कंपनी अभी अपने हाई से 20% नीचे गिरा हुआ है, तो यहाँ पे हमें मिल रहा है। और इसका हम पास्ट की हिस्ट्री को चेक करते हैं। पास्ट की हिस्ट्री में देखिए 2022 में ये कंपनी लगभग 28% कंपनी का शेयर प्राइस टूटा था। उसी प्रकार 21 में ये लगभग 20-21% टूटा था। उससे पहले हम आते हैं 2020 में तो 24% के लगभग टूटा था। फिर 19 में हम बात करें तो 25% कंपनी का शेयर प्राइस टूटा था। तो इन चीजों को देखने से हमें एक आइडिया मिल जाता है कि कंपनी का शेयर प्राइस जब गिरता है तो 25 से 28% तक मैक्सिमम गिरता है। तो यहाँ अभी 20% पे ये कंपनी का शेयर प्राइस डाउन हो गया, तो यहाँ से हम इंतजार करेंगे कि पाँच परसेंट यदि और गिर जाए तो हम इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में अपना विचार कर सकते हैं। हालाँकि ये बड़ी कंपनियाँ हैं, बीस परसेंट से ज्यादा नहीं गिरती है, पच्चीस परसेंट तो इसका मैक्सिमम है गिरने का, तो आप यहाँ पर भी एक इंस्टॉलमेंट लगा सकते हैं। चौथा हमारा जो पॉइंट होगा वो इंस्टॉलमेंट के ही बारे में है कि किसी भी कंपनी में जब आप पैसा लगाते हैं ना, तो 50 परसेंट से ज्यादा किसी भी परिस्थिति में नहीं लगाना है। एक बार में इंस्टॉलमेंट में लगाना है, एक बार में 50 परसेंट। मेरा मानना है कि आप 25 परसेंट ही लगाएँ। जैसे अभी यहाँ एशियन पेंट का हमें पता है कि ये 25 परसेंट तक डाउन हो रहा है, आपको यहाँ लग रहा है कि अब यहाँ से ये डाउन नहीं होगा, ये ऊपर ही जाएगा, तो आप यहाँ पे अपना एक इंस्टॉलमेंट जो 25 परसेंट का होता है वो लगा दीजिए। अगर ऊपर की तरफ जाता है तो आप यहाँ अपने प्रॉफिट को जैसे ही अपने हाई के पास पहुँचता है तो यहाँ भी आपको 20 परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है, तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं यहाँ। या फिर यहाँ से नीचे की तरफ आ जाता है, मान लीजिए कि पाँच से पाँच परसेंट के लगभग और टूट जाता है, तो आप इसमें अपना जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट है 25 परसेंट का वो इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आपका 50 परसेंट आप इस कंपनी में इन्वेस्टेड हो जाएँगे। अब चूँकि ये stock market है, एक से एक नेगेटिव और अच्छी खबरें आते रहती है, तो अगर यहाँ पर भी ये अपने 25 से 30 परसेंट के लो पर आने के बाद भी यदि मार्केट में नेगेटिव न्यूज आ जाता है तो कंपनी यहाँ से भी नीचे जा सकती है, ये संभावना रहती है। तो आप वहाँ पर जैसे 25 परसेंट के पश्चात भी यदि और 5 परसेंट गिर जाता है कंपनी का शेयर प्राइस, तो आप उसमें अपना थर्ड इंस्टॉलमेंट लगा दीजिए। थर्ड इंस्टॉलमेंट लगा दिए तो आप 75 परसेंट तक इन्वेस्टेड हो गए। इसके पश्चात ऐसा होता है कि एकदम और ज्यादा फियर जनरेट होता है मार्केट में और वहाँ से 5-7 परसेंट और गिर जाए, तो आप अपना नेक्स्ट जो फोर्थ इंस्टॉलमेंट है वो भी लगा दीजिए, क्योंकि आपको अपनी कंपनी का शेयर प्राइस 35 से 40 परसेंट तक टूटता हुआ देखने को मिला है, तो आपने वहाँ चौथा इंस्टॉलमेंट लगाया है, तो आपका ये एवरेज जो लगाने का है वो 30 परसेंट कंपनी का जो शेयर प्राइस है डाउन होने का वहाँ तक आ जाएगा आपका। उसके पश्चात आप चुप होके बैठ जाइए। तो ये आपका चौथा पॉइंट है। तो उसके बाद जब ये कंपनी, ऐसा तो है नहीं कि एकदम से हमेशा नीचे रहेगी, जब ये ऊपर जाएगी तो आप अपना जब प्रॉफिट में आते हैं तो उस प्रॉफिट को एंजॉय कीजिए। और पांचवा जो लास्ट इसका नियम है वो है कि आप stock market में कभी भी टिप्स पे काम ना करें। stock market में टिप्स पर अगर आप काम करते हैं तो आप कभी भी पैसा नहीं कमा सकते हैं। आप ये नोट कर लीजिए, आप महीने में जितना भी आपने ट्रेड किया है वो एक टिप्स पे आपका सारा पैसा चल जाएगा। अगर आप टिप्स पे काम करते हैं stock market में। आपने सुना होगा कि stock market में 95 परसेंट लोग पैसा गंवाते हैं और केवल 5 परसेंट लोग ही पैसा कमाते हैं। तो ये जो टिप्स देने वाले होते हैं वो कहीं ना कहीं उन 5 परसेंट लोगों के टच में होते हैं और इस प्रकार जो 5 परसेंट लोग हैं वो मार्केट में र्यूमर फैलाते हैं और उसी के अनुसार आप बिना स्टडी किए आप जब खरीद बिक्री करेंगे तो टिप्स के आधार पे करेंगे तो आप गलत ही निर्णय लेंगे। तो इसलिए कभी भी टिप्स पे काम मत कीजिए, कंपनी के फंडामेंटल्स पढ़िए, टेक्निकल्स समझने की कोशिश कीजिए और उसके बाद ही किसी कंपनी को शॉर्टलिस्ट कीजिए जिसमें आपको इन्वेस्ट करना है। तो इन पाँच तरीकों को आप अगर अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी में शामिल कर लेते हैं तो आपको stock market में नुकसान नहीं होगा। अच्छा पैसा बनाएँगे और stock market से पैसा बनाना बहुत ही आसान है, बस चीजों को सीख के करना है। आप इन पाँच चीजों को ध्यान में रख के करेंगे तो आपको stock market में नुकसान नहीं होगा। और अच्छी कंपनियों के चयन के लिए हमने एक अपने चैनल पे एक वीडियो भी पहले पोस्ट किया है कि आप उस किसी अच्छी कंपनी को कैसे शॉर्टलिस्ट करें। छह पैरामीटर्स हैं, हमने वो तय किए हैं। ये देखिए, ये कंपनी है, किसी भी कंप, ये वीडियो कि किसी भी कंपनी का शेयर खरीदने से पहले ये जरूर चेक करें। ये 10 मिनट का लगभग वीडियो है और इन ये जो छह पैरामीटर्स हमने रखा है इसमें, इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने, तो उन छह पैरामीटर्स पे आप किसी कंपनी को आंकने के पश्चात आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट के बारे में अपना राय या विचार बनाएं तो आपको लॉस बिल्कुल नहीं होगा। आप हमेशा इस stock market से प्रॉफिट कमाएँगे, ऐसा मेरा मानना है। इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।